सब्सक्राइब कीजिए सेविसेर एकाड़मी को और प्रेस कीजिए बेल आइकॉन फोर मोर अपडेट्स दोस्तो इस दोरान कुछ इन्वेस्टर्स के मेसेज़ेस आए इन्वेस्टर्स, मेंबर्स की सर टाटा पावर पर एक वीडियो होना चाहिए बनना चाहिए तो क्या होता है दोस्तों मैं जनरली हम क्या देखते हैं कि जो भी इन्वेस्टर्स या कमेंड में मैसेज में लिखते हैं कि इस पर वीडियो बनाया जाए तो जब तक 20 या 20 से ज़्यादा लोगों का समावेश नहीं होता तब तक हम उस पर वीडियो नहीं बनाते हैं तो जब investors या कई जो भी है members तो अगर वो लिखते हैं कि सर इस पर वीडियो बनाया जाए और उसकी संख्या 20 से जब ज़्यादा होती है तो हम वीडियो जरूर बनाते हैं बसरते कि वो quality stock हो हाँ दोस्तों अगर वो quality stock है हमारे analysis के angle के हिसाफ से point के हिसाफ से तो निश्चित र दोस्तों मैं आपका ध्यान आज अकर्सित करों टाटा पावर पर पहले दोस्तों मैं कुछ करना चाहूंगा टाटा पावर के बारे में टाटा पावर दोस्तों देखा जाये तो 104 सार 104 एंट एंट फोर यस ओल्ड कंपनी है यह इस्टेबलिश्ट हुआ था 18 सेप्टेमबर 1919 को 18 सितंबर 1919 में यह इस्टेबलिश हुआ था और इसका हैटकॉटर बॉंबवे हाउस तो यहां पर ही मुवई में जो बॉंबे हाउस नाम से यह इसका हैटकॉटर है फ्लोरा फॉंटेन से काफी नज़्दीक में है है हैटकॉटर और यहां पर हाँ तर दोराव जी टाट इसके founder थे तो Tata Power का देखा जाए तो contribution इंडिया में बहुत बड़ा है दोस्तों और अगर इनका कारियोभी से देखा जाए operational location जो देखा जाए तो दोस्तों even number of countries में है Tata Power Singapore में, Indonesia, Africa और भी कई countries में इनका समावेश है दोस्तों तो मैं जरूर यह कहूंगा कि Tata Power और long term point of view say one of the best stock है दोस्तों चलिए आपको जो आपका प्रस्न है उसका उत्तर भी मैं देने जा रहा हूं और आपका ध्यान अकरसित कर रहा हूं Tata Power की तरफ यह मेरा part 1 है दोस्तों चलिए आपका ध्यान अकरसित कर रहा हूं Tata Power का जो closing price था 23rd June 2023 के दिन तो समय उसका current market price 218.30 as on 23rd June 2023 के हिसाब से market capitalization no doubt large cap में है 69,754 करोस तो आपका जो प्रस्न है दोस्तों की इस पर hold किया जाए और या इसको और buy किया जाए या sell किया जाए तो उसका में उत्तर देने जा रहा हु दोस्तों जीसे मेंने कहा दोस्तो की power company में ज्यदहत अधर क्या होता है दोस्तों उनका progress तो होता है निस्चित रूफ से growth तो क्यों होगा लिकिन उनका जो चलने का या बिसे बनता हो slow रहता हे ज्यदःतर तो तो power company में अधिकतर क्या होता है कि उनके जो growth होते हैं growth जरूर होता है और होगा भी लेकिन उनका जो price में share price में जो उनके price action आते हैं या उसके price में हम term में देखते हैं तो वो slow थोड़ा चलता है तो अगर मुझे याद है कुछ वर्स पहले इसका ऐसा भाव था मुझे याद है 55-56 रुपी मैंने टाटा पावर का भाव एक बार देखा है लेकिन number of years back की बात कर रहा हूं दोस्तों मुझे याद नहीं है कौन से year की में बात कर रहा हूं लेकिन मैंने ये वह 55-56 भी टाटा का भाव देखा है बस इतना याद है मुझे दोस्तों तो चलिए आपको मैं यह याद दिला दिया यह बात कह दिया आपके जैस नॉलेज के लिए तो पहले तो मैं कहूंगा जैसे पहले ही का दोस्तों की टाटा पावर एक ऐसा स्टॉक है जो लॉंग टम के लिए बैस्ट ह तो आपको इसे होल्ड करना चाहिए जो लॉंग टम इन्वेस्टर है वो होल्ड ही करें टाटा पावर को हाँ बिल्कुल और जो और खरीदना चाहते हैं टाटा पावर में और एड करना है उनको तो बेस्ट जो पहला पॉइंट मैं ने देखा दोस्तों की 206 वाला जो तो मेरा ध्यान आप पर पॉइंट पर यह करना जरूरी है कि जब कभी भी टाटा पावर का 206 या उसके नीचे आए तो आप निश्चित रूफ से थोड़े पैमाने पर या अपने बजट के अनुसार उसको उसमें एड करिए और नजरिया लॉंग टम कर रखिए दोस्तों पहले ही मैंने कर दिया है हां अगर आपको कभी सेल करना है तो पार्टली सेल करिएगा क्योंकि टाटा पावर जैसा अगर आपके पास मालो जैसे 200 या 250 शेर हैं तो भई हम चलो ठीक है शेर प्राइस जब 250 के आस्वास आए या 250 रूपी सो टच करता है जब कभी भी तो वह बहुत है या 250 शेर क今天 है और उस भाव पर हमने से को वेच है लेकिन पार कि जैसे मैं अगर जैसे मैं यह सुद्ध का दीर ढव तो स्था गेका देख यह इस तरह स्शेर और यह धोड़ी मैं देख रहा हौ लेकिन थोड़ा समय लगता है कभी-कभी या पावर सेक्टर जिस दिन मार्केट में सभी ट्रेडर, इन्वेस्टर शरी पावर काउंटर पे ही ज्यादा ट्रेडिंग कर रहे हैं तो उस दिन हो सकता है टाटा पावर में बहुत गती शिलता आ जाए और जब कभी भी दोस्तों टाटा पावर का भाव दोसो पचास या उसके उपर गया, उसी दिन या उसके दूसरे दिन मेरा पार्ट टू का वीडियो जरूर आएगा टाटा पावर के लिए, ये ध्यान में हो सकता टाटा पाउर एक ही दिन में 2% 3% या 5% भी उपर हो तो डिपेंड करता है कि ट्रेडर और इन्वेस्टर्स के उपर निर्भर करता है कि वो उस दिन किस इस काउंटर पर एक्टिव है तभी तो मानता हूं दोस्तो जो इसे आपने प्रशDavid में उत्तर बता दीया आपको तर दे दिया कि किस भौँ पर हमें और ज्यादा एड़ करना चाहिए और किस भौँ पर पार्टली सेला ना चाहिए मैं मानता हूं मेरी बात को आपने सरगल रूप में समझ लिया होगा बस चलते चलते में वही कहूंगा जो आप पहले से जानते हैं दोस्तों कि हमारा लाइफ मेंबर्शिप 15 अगस्त को जिसमें हमने 50% discount offer किया है वह आप प्लान कर लीजे और लाइफ मेंबर्शिप में यह होता है दोस्तों कि हम शॉट टम में आपको बाइकॉल देते हैं और आप शॉट टम में एक रेगलर income side income आप कमा सकते हैं मार्केट से जिसमें हम दो को बाइकॉल या उससे भी ज्यादा देते हैं पॉन मार्केट ट्रेंड के उपर निर्फर करता है उसी के साथ दोस्तों में जरूर को अगर मार्केट में आपको वैज्ज बनाना है लॉंग टम की लिए तो पॉर्टफोलिय मैनेजमेंट सर्विस इस बेस्ट उसी इसाफ से हमारा मुटी बेगर पॉटफोलिय मैनेजमें service भी है वो आपके investment plan पर निर्फर करता है लेकिन यह है कि यहां पर आप long term के हिसाब से market में अच्छा पैसा और वेल्ज बना सकते हैं और उसी के साथ साथ दोस्तों इसमें हमारे पास एक तरफ से तुम्हें देख रहा हूं हमारे पास 10 platinum stock है पांच मल्टी बेगर है तो उस तरह से आप इसमें भी प्लान कर सकते हैं प्लेटीनम stock में बड़े पैमाने पर प्लान कर सकते हैं और limited budget के हिसाफ से मल्टी बेगर में प्लान कर सकते हैं तो इससे संबंदी जो भी आपको जानकरी चाहिए दोस्तों WhatsApp में मेसेज किए आपको सारी जानकरी फ्राफ्ट हो जाएगी चलिए फिर मिलते हैं फिर मिलते हैं झाल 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 झाल